जहाँ तक दिखाई दे वहाँ तक जाने की कोशिश जरूर करें। जब आप वहाँ पहुँचेंगे आप इससे भी आगे देख पाएंगे। देखिए आज है 27 मार्च और आज की वीडियो में total 10 most important current affair के प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे, जो कि आपकी सभी आगामी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो में बने रहिए और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल जो है इसको भी डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे Teligram Cannel पे दोनों जगहों पे आपको इस वीडियो के PDF LINK मिल जाएगी। और साथ में चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा और बेल आइकॉन पे जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिक मिलते रहें और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए आज का हमारा पहला प्रश्न है कि अभी हाल ही में किसे रक्षा मंत्रालय में सलाहकार नियुक्त किया गया है। तो देखिए अभी हाल ही में विनोद जी खंडारे को जो है रक्षा मंत्रालय यानी कि डिफेंस मिनिस्ट्री में सलाहकार के पद पर अपॉइंट किया गया है। तो आइए थोड़ा सा विनोद जी खंडारे के बारे में जान लेते हैं। देखिए जो आपके विनोद जी खंडारे हैं ये जनवरी 2018 के अंत में भारतीय सेना यानी कि इंडियन आर्मी से रिटायर हुए थे और इन्होंने तब से यानी कि जब ये अक्टूबर सॉरी जनवरी 2018 के अंत में जब ये रिटायर हुए थे तब से जो है ये अक्टूबर 2021 तक प्रधानमंत्री कार्यालय के राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय में सैन्य सलाहकार के रूप में जो है इन्होंने काम किया था। और ये नवंबर 2015 से जनवरी 2018 तक जो है रक्षा खुफिया एजेंसी के महानिदेशक और खुफिया के लिए स्वीकृत रक्षा स्टाफ के उप प्रमुख थे। और देखिए जो आपके विनोद जी खंडारे हैं ये सितंबर 1979 में 14 गढ़वाल राइफल्स में शामिल हुए और चार दशकों से अधिक यानी कि 40 साल से अधिक समय तक सियाचिन, जम्मू और कश्मीर, सिक्किम और पूर्वोत्तर क्षेत्रों में विभिन्न इलाकों और परिचालन कर्तव्यों में इन्होंने सेवा की थी। तो ये इनके बारे में एक्स्ट्रा में जानकारी थी, जो सबसे खास चीज़ है जो एग्जाम में पूछा जाएगा कि इनको रक्षा यानी कि विनोद जी खंडारे को रक्षा मंत्रालय में सलाहकार नियुक्त किया गया है। और अगर इसके अलावा भी कुछ पूछा जाएगा तो वो सारी चीज़ें मैंने बता दी हैं। अगला कि नीति आयोग के निर्यात तैयारी सूचकांक यानी कि एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2021 में पहले स्थान पर कौन है? तो देखिए नीति आयोग ने हाल ही में निर्यात तैयारी सूचकांक यानी कि एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2021 जारी किया है और इसमें गुजरात नंबर वन पर है। और देखिए इस सूची में गुजरात के बाद जो है फिर दूसरे स्थान पर आपका महाराष्ट्र है, फिर तीसरे स्थान पर कर्नाटक है, चौथे पे तमिलनाडु है, पांचवें पे हरियाणा है, छठवें पे उत्तर प्रदेश है, सातवें पे मध्य प्रदेश है, आठवें पे पंजाब है, नौवें पे आंध्र प्रदेश है और दसवें स्थान पर इस सूचकांक में तेलंगाना है। तो ये क्रम याद रखिएगा। और देखिए यहाँ पे फोकस ये करना है कि पहले स्थान पर कौन है, गुजरात है। बाकी आप जिस राज्य से बिलोंग करते हैं अपने राज्य का क्रम याद रखिएगा कि आपका राज्य किस स्थान पर है, क्योंकि स्टेट लेवल के एग्जाम में आपके राज्य की रैंकिंग पूछी जाएगी। बाकी पहले स्थान पर कौन है ये तो पूछा ही जाएगा।
और देखिए जो आपका ये निर्यात तैयारी सूचकांक है तो इस सूचकांक में केंद्र शासित प्रदेश और राज्य जैसे जो छोटे छोटे राज्य हैं, जैसे लक्षद्वीप हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, मिजोरम, लद्दाख, मेघालय हो गया, ये सबसे खराब स्थान पर हैं। और देखिए इस सूचकांक के साथ में एक और डाटा रिलीज किया गया नीति आयोग के द्वारा, जो नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं राजीव कुमार, इन्होंने दावा किया है कि भारत का निर्यात 36 परसेंट की दर से बढ़ रहा है, जबकि जो विश्व का व्यापार है ये 30 परसेंट की दर से बढ़ रहा है। तो इसको भी नोट कर लीजिएगा। और देखिए नीति आयोग की बात करें तो देखिए नीति आयोग के बारे में तीन से चार प्रश्न एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं। पहला ये नीति आयोग में नीति का पूरा नाम क्या है? तो देखिए नीति का पूरा नाम है national institution for transforming India. दूसरा एक चीज़ याद रखिएगा कि नीति आयोग को योजना आयोग जो था, ठीक है, तो योजना आयोग के स्थान पर लाया गया था। और देखिए नीति आयोग की स्थापना हुई थी एक जनवरी 2015 को और इसमें जो है प्रधानमंत्री मोदी का बहुत बड़ा रोल रहा। इन्होंने जो है योजना आयोग के स्थान पर इस नीति आयोग को लॉन्च किया था एक जनवरी 2015 को और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। और देखिए नीति आयोग का जो चेयरपर्सन होता है ये होता है भारत का प्रधानमंत्री। तो वर्तमान में नीति आयोग के जो चेयरपर्सन हैं ये कौन हुए? नरेंद्र मोदी। और अमिताभ कांत जो है वर्तमान में सीईओ हैं किसके? नीति आयोग के। तो इसको नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसको शॉर्ट में आप नाटो कहते हैं, जो कि काफ़ी चर्चा में अभी रूस और यूक्रेन के युद्ध के दौरान। तो प्रश्न है कि नाटो के महासचिव कौन हैं? देखिए नाटो के वर्तमान में महासचिव हैं जेंस स्टो, स्टोल्टेनबर्ग। तो जेंस स्टोल्टेनबर्ग जो है ये वर्तमान में नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के महासचिव हैं। इनके बारे में खबर ये आई है कि रूस और यूक्रेन के युद्ध के मद्देनज़र इनका जो कार्यकाल है ये एक सालों के लिए बढ़ा दिया गया है। और देखिए इनके कार्यकाल को 30 सितंबर 2023 तक के लिए जो है एक साल के लिए बढ़ाया गया है, इसको याद रखिएगा। और नाटो की बात करें तो देखिए नाटो का जो फुल फॉर्म है ये आपको पता होना चाहिए हर हालत में, क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है और कभी-कभी तो ये पीसीएस तक के इंटरव्यू वगैरह में पूछ लिया गया है और बाकी बहुत सारे एग्जाम्स में भी जो है ये पूछा जा चुका है कि नाटो का फुल फॉर्म बता दो भैया और जाओ तुम कलेक्टर बन गए। तो देखिए नाटो का पूरा नाम है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन और हिंदी में इसको उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन कहते हैं। और नाटो जो है देखिए एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है और ये एक मिलिट्री अलायंस है, ठीक है, यानी कि बहुत सारे जो राष्ट्र हैं, कितने हैं मैं आपको अभी डिटेल बताऊंगा, तो उनका जो है सेनाओं का एक जो है एक संघ है ये। और इसमें जो है 28 यूरोपियन देश शामिल हैं, दो नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज शामिल हैं। और देखिए नाटो की जो स्थापना है ये जब सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ था, ठीक है, तो सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद जो है किया गया था और इसको स्थापित किया गया था 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। और नाटो का जो मुख्यालय है सबसे अधिक एग्जाम में पूछा जाता है, देखिए नाटो का मुख्यालय आपका है बेल्जियम के ब्रुसेल्स में, तो इसको नोट कर लीजिएगा। मुख्यालय और स्थापना का दिवस और फुल फॉर्म ये तीनों जरूर पता होना चाहिए। और नाटो में कितने देश हैं शामिल ये भी पता होना चाहिए, 28 यूरोपियन कंट्रीज हैं और दो नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज।
अगला है कि हाल ही में आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने किस स्थान पर रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का उद्घाटन किया? तो देखिए अभी हाल ही में जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, इन्होंने जो है बेंगलुरु में रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का उद्घाटन किया था। देखिए जो आपका रिजर्व बैंक इनोवेशन हब है, ये है क्या चीज़? देखिए इसको वित्तीय नवाचार को बढ़ावा देने और पोषित करने के लिए 100 करोड़ रुपए के प्रारंभिक पूंजी योगदान के साथ स्थापित किया गया था। और देखिए जो आरबीआई है यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसके अनुसार जो आपका रिजर्व बैंक इनोवेशन हब होगा तो इसके पास एक स्वतंत्र बोर्ड होगा जिसमें सेनापति क्रिस गोपाल कृष्णन अध्यक्ष और अन्य उल्लेखनीय लोग जो है उद्योग और शिक्षाविदों के सदस्य के रूप में हैं। तो इसको याद रखिएगा। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस भारतीय को डन एंड ब्रैडस्ट्रीट के अंतर्राष्ट्रीय रणनीतिक सलाहकार बोर्ड ऑफ डेटा एनालिटिक्स में शामिल किया गया है? अब आप ये सोच रहे होंगे यार ये क्या चीज़ आ गया डन एंड ब्रैडस्ट्रीट। देखिए ये कंपनी का नाम है जो कि डेटा रिलीज करती है। जैसे कि आपने देखा होगा फलाने देश की जीडीपी इतनी रहेगी, ये सारी चीज़ें मतलब इस प्रकार के एनालिटिकल डेटा जो है रिलीज करती है ये कंपनी भी। तो जो आपका डन एंड ब्रैडस्ट्रीट, ठीक है, तो इसके अंतर्राष्ट्रीय रणनीतिक सलाहकार बोर्ड ऑफ डेटा एनालिटिक्स में भी हाल ही में रजनीश कुमार को शामिल किया गया है। देखिए Rajnish Kumar State Bank of India के पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं, ठीक है। और देखिए जो आपका डन एंड ब्रैडस्ट्रीट इसके बारे में जान लीजिए। देखिए डन एंड ब्रैडस्ट्रीट कॉरपोरेशन जो है ये एक अमेरिकन कंपनी है जो कमर्शियल डेटा एनालिटिक्स और इनसाइट्स प्रोवाइड करती है बिजनेस के लिए, ठीक है। और इसका मुख्यालय जो है न्यू जर्सी अमेरिका में है और इसकी स्थापना लुइस टेपर ने की थी, कब? 1841 में। अगला प्रश्न है कि हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया? तो देखिए अभी हाल ही में people's cooperative bank limited Kanpur का लाइसेंस रद्द कर दिया है आरबीआई ने। और देखिए 21 मार्च 2022 को इस बैंक का जो कारोबार है ये समाप्त करने की घोषणा की गई थी हाल ही में और ये पूरी तरीके से अब बंद हो चुका है। ये अब जो है जितने भी लोगों के पैसे इस बैंक में जमा हैं अब ये आरबीआई के माध्यम से सबको जो है वापस किए जाएंगे। तो people's cooperative bank limited Kanpur का लाइसेंस आरबीआई ने रद्द कर दिया मार्च महीने में। अगला है कि हाल ही में पीएम मोदी ने किस राज्य में विप्लवी भारत गैलरी का उद्घाटन किया? तो देखिए अभी हाल ही में बंगाल में यानी कि वेस्ट बंगाल में विप्लवी भारत गैलरी का उद्घाटन पीएम मोदी ने किया था। और इस विप्लवी भारत गैलरी का एक तरीके से एम क्या था कि इस गैलरी का जो है मतलब आयोजन किया गया। देखिए अभी हाल ही में पीएम मोदी ने शहीद दिवस के अवसर पर यानी कि 23 मार्च के अवसर पर पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता के विक्टोरिया मेमोरियल हॉल में विप्लवी भारत गैलरी का उद्घाटन किया और इसका जो उद्घाटन है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया गया था। इस नई गैलरी का उद्देश्य था उन्नीस सौ सैंतालीस तक की घटनाओं का समग्र दृष्टिकोण प्रदान करना और क्रांतिकारियों के द्वारा निभाई गई महत्वपूर्ण भूमिका को उजागर करना। यानी कि जितने भी क्रांतिकारी थे, जैसे कि महात्मा गांधी हो गए या फिर अन्य लोग हो गए, उन्होंने कैसे कैसे जो है देश की आज़ादी में अपना योगदान दिया, ये इस गैलरी में फ़ोटो के माध्यम से दिखाया गया, ठीक है। अगला कि हाल ही में ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट, जिसको आप जी आई एफ फॉर्मेट कहते हैं, तो इस प्रारूप के निर्माता स्टीफन विलहाइट का हाल ही में निधन हो गया। इनका जन्म किस देश में हुआ था? तो देखिए जो आपके स्टीफन विलहाइट हैं, इनका जन्म अमेरिका में हुआ था। इन्होंने जी आई एफ फॉर्मेट की जो खोज की थी। आप जैसे कोई पिक्चर डाउनलोड करते होंगे जी आई एफ फॉर्मेट में, तो वो आपको ट्रांसपेरेंट बिल्कुल जब पेस्ट करते होंगे ट्रांसपेरेंट आपको दिखती होगी। तो उसी फॉर्मेट का जो इन्होंने खोज किया था स्टीफन विलहाइट ने। देखिए अगर आप छोटे मोटे कंप्यूटर के प्रश्नों वाले परीक्षाओं में जाएंगे तो मान लीजिए किसी भी किसी भी परीक्षा में अगर कंप्यूटर के प्रश्न आ रहे हैं, कभी-कभी पूछा गया कि जी आई एफ का फुल फॉर्म बता दीजिए आप और एक नंबर ले जाइए। तो देखिए जी आई एफ का फुल फॉर्म है ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट, ठीक है, याद रखिएगा इसको। और स्टीफन विलहाइट की बात करते तो इन्होंने 1987 में कैम्ब्रिज में काम करते हुए ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट या फिर जी आई एफ फॉर्मेट को तैयार किया था। और देखिए एक खास बात और है, जो आपका जी आई एफ है यानी कि ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट है, ठीक है, तो ऑक्सफोर्ड अमेरिकन डिक्शनरी ने 2012 में जी आई एफ को जो है वो वर्ल्ड ऑफ द ईयर नामित किया था। और देखिए जो आपके स्टीफन विलहाइट हैं, इनको 2013 में वेब भी लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। तो इनके बारे में ये एक्स्ट्रा चीज़ें हैं। बाकी जो सबसे खास बात है कि जी आई एफ फॉर्मेट की मतलब जो आपकी इमेजेस होती हैं, यानी कि जो एक तरीके से कहा जाए इमेज होते हैं, तो इसके जी आई एफ फॉर्मेट का इन्होंने खोज किया था। किसने? स्टीफन विलाइट ने। इनका निधन हो गया है, ये अमेरिका से बिलोंग करते थे। नौवां प्रश्न है कि हाल ही में किस स्थान पर इंडियन साइकियाट्रिक सोसाइटी का जो आपका तिहत्तरवां वार्षिक सम्मेलन है आयोजित किया गया? तो देखिए इंडियन साइकियाट्रिक का जो सोसाइटी का जो तिहत्तरवां वार्षिक राष्ट्रीय सम्मेलन था, ये विशाखापत्तनम में हाल ही में आयोजित किया गया था। और 2022 के लिए इसकी थीम थी ब्रिजिंग माइंड्स कनेक्टिंग जनरेशन, तो इसको याद रखिएगा। और देखिए इस राष्ट्रीय सम्मेलन यानी कि जो आपका इंडियन साइकियाट्रिक सोसाइटी का जो तिहत्तरवां वार्षिक राष्ट्रीय सम्मेलन था, तो इस सम्मेलन को आईपीएस एपी राज्य शाखा और सरकारी अस्पताल मानसिक देखभाल और विशाखा मनोरोग सोसाइटी के द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया गया था। इसका उद्घाटन आंध्र प्रदेश के लोकायुक्त न्यायमूर्ति पी लक्ष्मण रेड्डी के द्वारा किया गया था और इसका जो आयोजन है ये 24 से 26 मार्च तक किया गया था। इस सम्मेलन का फोकस समाज में नशीली दवाओं और शराब के दुरुपयोग, छात्रों के बीच तनाव और आत्महत्या, अवसाद और चिंता बुढ़ापे की समस्याओं, मनोभ्रंश की बढ़ती घटनाओं पर ध्यान केंद्रित करना था। तो याद रखिएगा कि अभी हाल ही में विशाखापत्तनम में इंडियन साइकियाट्रिक सोसाइटी का जो तिहत्तरवां वार्षिक राष्ट्रीय सम्मेलन है यह आयोजित किया गया था। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस बैंक ने ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम शुरू किया? तो देखिए ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम को डीबीएस बैंक इंडिया ने शुरू किया था। देखिए जो आपका डीबीएस बैंक इंडिया है, इसने कारपोरेट ग्राहकों के लिए अपने ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम को लॉन्च करने की हाल ही में घोषणा की थी, जो कि कंपनियों को पर्यावरण के अनुकूल परियोजनाओं या फिर रास्ते का समर्थन करने के लिए एक आसान तरीका प्रदान करता है। तो ये थे आपके आज के सभी धमाकेदार प्रश्न और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन। देखिए आज प्रश्न का पहला प्रश्न आपके लिए कि ही, हिसाशी टेकुची को हाल ही में किस कंपनी का नया एमडी और सीईओ बनाया गया है, बताइए। और अगला कि हाल ही में किस स्कॉटलैंड में रॉयल सोसाइटी ऑफ एडिनबर्ग के फेलो के रूप में नामित किया गया है, बताइए। और नेक्स्ट है कि सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड 2022 में गवर्नर ऑफ द ईयर का पुरस्कार किसने जीता, बताइए। और चौथा है कि उत्तर प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने, बताइए। पांचवा कि हाल ही में किस देश के काले गेंडे ब्लैक राइनो को जो है बचाने के लिए विश्व बैंक के द्वारा पहला वन्यजीव बॉन्ड जारी किया गया, बताइए। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन आपके के सही उत्तरों का पहला प्रश्न था कि वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे यानी कि विश्व क्षय रोग दिवस कब मनाया गया? तो देखिए इसको हमने 24 मार्च को मनाया था। दूसरा था कि एबल पुरस्कार किसको दिया गया 2022 का? तो देखिए 2022 का एबल पुरस्कार डेनिस पार्नेल सुलिवन को दिया गया है। और तीसरा था कि कार्बन तटस्थ खेती के तरीकों को पेश करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये राज्य है केरल। चौथा था कि हाल ही में कौन पद्म भूषण प्राप्त करने वाले पहले पैरा एथलीट बन गए हैं? तो देखिए इनका नाम है देवेंद्र झाझरिया। ये पद्म भूषण प्राप्त करने वाले भारत के पहले पैरा एथलीट बन गए हैं। और पांचवा था कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक 220 नए हवाई अड्डे बनाने का लक्ष्य रखा है? तो देखिए ये टारगेट ईयर है 2025। तो इसी प्रश्न के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत।